Hello guys, this is me, Ziavulasan and you are watching Hasana Art Studio So, आज हम आपके इस lecture में लेकर आए हैं पहाडी स्कूल की टू पेंटिंग्स जो कि आपके स्लेवस में दी गई हैं आपके स्लेवस की दोनों पेंटिंग्स आज हम कवर करने वाले हैं इस lecture में तो बनी रही है हमारे साथ लास्ट तक तो इसमें टू पेंटिंग्स आपकी दी गई है जिसका फर्स पेंटिंग है कृष्णा विद गोपीज जो की मनाकु ने बनाई है और इसका जो सब स्कूल है वो बसोली है and second painting है आपकी नंदिय सोदा कृष्णा विद किन्समन गॉइंग टू विरंदावना जो की नैन सुख ने बनाई है और ये कांगरा सब स्कूल की painting है तो आपके यहाँ पर टू सब स्कूल बहुत फेमस हैं वो इंपोर्टेंट हैं बसोली और कांगरा और आपको याद रखना होगा कि बसोली सब स्कूल में कौन से आर्टिस ने कौन सी painting बनाई है और अब बात कर लेते हैं फर्स पेंटिंग की जिसका नाम है कृष्णा विद तो यहाँ painting के नाम से ही पता चल जाता है कि कृष्णा जी गोपी के साथ इस painting में दिख रहे होंगे और यह painting जो है वो मनाकु ने बनाई है वो सब स्कूल इसका बसोली है और इसका जो medium है वो water color on paper technique tempera जैसे कि हमने last chapter में बताया था आपको दराइस्थानी स्कूल में जब ह आपके mcqs में या फिर question paper में आ जाता है कि technique और उसमें watercolor या फिर color का कोई नाम नहीं दिया गया है और उसमें tempera दिया गया है तो आप वहाँ पर tempera भी लगा सकते हैं अगर watercolor नहीं दिया गया है तो okay so अब इसमें हम बात करते हैं कि इस painting में हमें क्या देखने को मिलता है अगर अब भी हम देखें तो तो यहां पर हमें देखने को मिलता है सबसे पहले हम देखेंगे कि कृष्णा जी कृष्णा जी यहां पर गोपियों के साथ कृष्ण लीला कर रहे हैं इसे कहते हैं कृष्ण लीला तो यहां पर आपको देखने को मिलेंगे कृष्णा जी जो की ब्लू कलर में पेंटेड है और धोती उनकी येलो कलर की है और उनोंने एक बहुत बड़ी सी माला पहनी विये अपने गले में और सर पे इनोंने ताज पहना हुआ है यहाँ पर टू गोपी जिनके कंदों पर इनोंने हाथ रखे हुए है वो आपको देख गोविंद कृष्णा इस ओन इंजोएंग विद्गोपी जैड बैंक ओफ यमना कृष्णा इस सराउंड़ेट बाइट गोपीज हूँ आर एक्सप्रेसिंग देर लव और एमोशन तो वर्स हिम तो यहां पर आपको पता चला की एट गोपीज हैं आपर तो इसमें हमारे ज जो फिगर्स और 999 सिकलद इसपेंटिंग में दिय गए हैं एन्ड गृस्णा इस ड्यपिक्टेट इन डार्ग ब्लु कलर इसमें कृष्णा को ब्लू कलर में बनाया गया जाया थायर चम्ब्लू कलर में बनाया गया आगा है और हीशि figure is my profile faces and sloping had eyes like lotus and petals and a sharp nose in the center two gopis have amber is krishna and and the third is touching his feet the fourth is praying in a standing position uh with her head headboard the the fifth gopi is kneeling down in praying position and the six is looking back and talking to the seventh one who is holding the white chundri in her hand in the last gopi has fan in her hand abhiya aur hamis minora discuss kalita hapainting say related he painting ko dekha denora to explain abhi abhi hapainting में देखेंगे कि जो पेंटिंग है जहाँ पर कृष्णा जी खड़े हैं वहाँ पर एक आपको नदी दिख रही है यहाँ पर एक maybe it's यमुना नदी and जो हमारे बैक्ग्राउंड में जो दूर के ट्री दिख रहे हैं वह अलग-अलग के पेंट हो रख हैं और उनमें लीव्स भी अलग-अलग पैटर्न की हैं और कई जगे आपको colorful leaves भी आपको देखने को मिलती हैं यहाँ पर four ground इसमें देखने को मिलते हैं और जो इनका just background है वो यहाँ पर भगवा कलर कह सकते हैं इसे या फिर कह सकते हैं ओरेंज कलर का यहाँ पर टिपिट किया गया है तो यह आप सब अब धिहान रखेंगे और नेक्स आता है नंदियसोदा एंड कृष्णा विद गूइंटू विरंदावना किसमें गूइंटू विरंदावना तो यह है कांगड़ा सब स्कूल की पेंटिंग जिसका medium water color on paper टैंपरा टैकनिक अब इस पेंटिंग में आपको क्या देखने को मिलता है इसमें कृष् कृष्णा जी यहां पर यह है और बाकी के इनके साथ जो लोग जा रहे हैं वो यह है और कृष्णा जी ने यहां पर भी yellow धोती पहनी हुए है blue color के painted है और इनकी जो माला है वो feet तक आ रही है लगबग ठीक है और जो इनका crown है और इसमें एक feeder भी लगावा है और बाकी इस भी fry in ृति नवर्न एक और जहां इनके मिलता है और यहां पर यहां पर शोटा सा ब्लेज टाईप भी हमें यहां देखने को मिलता है और उसके पीछे क्लावड है कोटनी क्लावड और उससे पीपिंग आउट होती भी वरंदावना की बिल्डिंग यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है ठीक है तो आप इस पेंटिंग का नाम है नंदिय सोदा इन कृष्णा तो वरंदावना की जो बिल्डिंग है वो यहाँ पर दूर से देखने को मिल रही है और यहाँ पर यह बलराम इसारा कर रहे है कि वो देखो वहाँ से दिख रहे हैं और यहाँ पर कृष्णा जी भी इसारा कर रहे है कि हमें यहाँ से दिखने लग गया है तो इस पेंटिंग में बस इतना ही है और कलर की बात करें तो येलो कलर और कोल्डन कलर जो है इसमें ब्लू कलर की है और यह जो एपिसोड है भगवत पुरान का है आप यह याद रखेंगे कि यह भगवत पुरान का एपिसोड इन इस पेंटिंग से इन हैविटेंस और गोकुल अस वेल अन्दी आशोदा एंड कृष्णा है विरंदावना बेस्ट अन एपिसोड भगवत पुरान भगवत पुरान और पेंटेंट इन कांगरा स्टाइल इन इसे पुचा जा सकता है कि किस पांटिंग में थ्री पीपल इन शेमिंग इन इमना तो आपकी वो पींटिंग है नंदेसोडा एंड कृष्णा विंट विंदावना रस्ट फेंट अन्दी इस वर्गवत विड़िग विड़ विड इन पांट कृष्णा है अन अट इन्ड हाफ नेगर एकस्पेक्ट नंद ये ये शोद आप वन अदर क्राउन पर्सन हुए पुट उन ब्लू कलर कोस्चूम इस पोजी बल्राम ये बल्राम है जो ब्लू कलर के हैं और रेजिंग वन वेस हां आप शिंगलिंग तौर्स बूर्ड दरावना अल्डूमन फिंगर्स व र strip clothes down the loin मतलब यह नीचे जो नीचे का जो पार्ट है उसमें उने strip clothes पहने वे हैं सभी ने and their heads have been have also been covers with the so यहां पर इन उने यह clothes पहने वे हैं and the cover with the multi-color clothes on one the left bank of the river there is a bird sitting on a cut stem on a heavy tree another stem has also been shown a sitting bird आप यहां पर देख सकते हैं यह जो दोनों word यह दिख रहें and on the right side of the painting is a tree on which have been shown coils round teepers in the in the background there is a sky and surrounded with the clouds that and through them are peeping out the golden buildings of brandavana the ground of the other sides of the river has been shown filled with the greenery so this is this is all about your chapter the Pahari school of miniature painting and we have completed both the chapter the Raiasthani school and the Pahari school also and we have completed first unit all the all the lecture of the first unit and now only left two chapter which name is the Mughal school and the Decken school we will discuss in another day on these both the chapter and uh उसके बाद हम एक सीरीज भी लाने वाले हैं जो किम सीक्यूज बेस्रीज है आभी Mceqs आपर प्रेरिंग्द का चैप्टर देखने का तो वो आप हमारे 2021 और 2021 के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं वो भी सेम स्लेवस है आप वहां से पढ़ सकते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपने हमारा चनल सस्क्राइब नहीं किया तो तुस्ते चनल सस्क्राइब कर लिजे औ और बेलरिकन को भी प्रेस कर लिए जब तक कि आपका 12 नहीं कंप्लीट हो जाता थैंक्यू फो वाचिंग